अपना जो लेसन है इस जल प्रालाय में यह लंबा लेसन है उपवाजा काट है लेंदी लेसन है तो देखें यह जो है इसलिए क्या कर जो मैं यहां तक हुआ था वेटे नेक्स्ट देखिए कहां तक हुआ था बोले तो यह क्या करना समझ में नहीं आ रहा तो सोंच रहे थे कैसा कैसा गये थे हम लोग वह बार फिलिप शेत्रों में उनके गुरू के साथ बादुडी जी के साथ गये थे तो यह पुरा विकलक कर रहे थ अब 1949 का शुरू कर वो हो गया इंजरेट अब यह रिकलक कर रहे ओके देखिए बेटे रीडर्स में देखिए 1949 उस बार महानन्दा की बाड से घिरे बापसी थानों के एक गाउ में हम पहुंचे हमारी नाव पर रिलीव के डॉक्तर सहब थे गाउ के कई बीमारों को नाव पर चड़ा कर कैंप में ले जाना था एक बीमार नवजवान के साथ उसका कुत्ता भी कोई कोई करता हुआ नाव पर चड़ाया तो यहाँ पर देखिए एक कॉमेडी सीन्स भी होते बटे ऐसे इंसिडेंट्स में हुआ है है तो यह लोग ज़ो है मैं49 में जब महाननदा यहने महानली रीवर कूछ जब फ्लट साए थे वहांपर भी गे थे उनकी सहायता करने के लिए तो तब क्या हुआ एक comedy scene हुआ क्या comedy scene हुआ बोले तो यहां वहां पर क्या कर रहे जहां पर पानी से भरे वे जो गाउं है न विटे यह लोग अपनी नाओ लेके गए थे लेके जा रहे और वहां पर क्या कर रहे बोले तो जो भी लोग पानी में रहे के जो बी ना है फिर उनकी इलाज करने के लिए तो वहीं पर एक डॉक्टर मिल गये थे तो उनको अपनी नाव पर बिठा लिए बिठाते ही क्या हुआ उनका एक पेट डॉप कुत्ता है तो उन्हें भी कुँँ कुँँ करते वह क्या करा वो नाव पर चड़ गया ओके करता हुआ कुत्ता है वो भी चड़ गया है तो अवार र्कृता सागे है कुट्तोंसे तो यहां बहुतर संब होट ऐख़ बहुत कुत्ते की देखकर के मारे चिलाने लगे क्या वोल कर नहीं कुकुर नहीं कुकुर को भगाओ कुकुर यानिक इनकी भाषा में तो कुकुर को भगँ यहां से कुठे को भगां यहां से ऑपनी भाष्षा में लगे विमार नहुजवान छप से पाणी में उतर गया तो वह जिसका कुट्ता है न chilli जो जो डिसकी कुट्ता तो उन्हें ड्राप्टर साब कुत्ते को नको बलके बोल दिये इन्हों ये नवजवान क्या करें गुस्से में आके उन्हें उतर गया पाली में जाव में नहीं आता बोलके उन्हें उतर गया देखो comedy scenes देखो यहां पर, हमारा कुकुर नहीं जाएगा, तो हम हुँ नहीं जाएगा, तो उतर गया, उतर जा कि क्या है, हमारा अगर कुकुर नहीं जाएगा, कुकुर याने कुत्ता, अगर मेरा कुत्ता नहीं चड़ीगा ना उपर, तो मैं भी नहीं चड़ूंगा, मैं इलाज नहीं कराएं बॉलके उन्हें उतर गया हूं फिर कुट्ते भी छपक पानी में गिरा हमारी हमार आदमी नहीं जाएगाह। जचर से पानी में उतर गया और फेस ऐसा लगा है जैसा एक्स्प्रेशन से क्या समझ में आ रहा हो तो हमारा पानी शचेड़ेग differs नाव पर तो हम भी नहीं चड़ेंगे नाव पर वोई के ऐसे कौमेडी सिंस होते रहते थे परमान नदी की बाड में डूबे डूबे हुए एक मुसहरी मुसहरी याने मुसहरों की बस्ती में हम राहत बांटने गए तो वो इंसिडेंट हो गया दूसरा इंसिडेंट सुनाने लगे दूसरी जगापर गए लोगां जो जंगलों में रहती ना वेटे एक ट्राइबल पीपल जो बोलते वहाँ पर बाड आया था तो वैसे इलाके में गया थे एक बार खबर मिली थी कि वे कहीं दिनों से मचली और चुहों को जुलसा कर खा रहे हैं किसी तरह जी रहे हैं किन्तु लोटे के किन्तु टोले के पास जब हम पहुंचे तो धोलक और मंजरी का अवास सुनाई पड़ी धोलक तो मालूम है ना वेटे मंजरी भी एक की ये लोग जब युशा घूल रहुत वेसे टो यहां पर यmos vantage जब वो इलाके में पहुंचे तो इनको मालूम हुआ ति वहांपे जो है बहुकिनोंसे पानी वेसी हैं तो लोग जो हैं पानी में जो आता जाता हुआ जो मचली है वो पकड़ के खारे और चूहें चुहे को भी खारे वो लो शायद वो लों को आदत है तो ये दो खाके जी रहे वो लो तो वहां पे बिमार लोग भी बहुत है तो उनकी सहायता करने के लिए पूरा गुरूप गया फिर अपने गुरू के साथ ये पूरा गुरूप वहां पे पहुंचा तो वहां पे जाने क रड़ लोगां जैसा की उतर नीचे तो वहां पर अच्छी सारी नीजिक गरишь TV भी सुनाई दरी जैसे कि धो लग की और मंजरी की म्यूजिक सुनाई दीर और क्या हो रहाам तेखो कि जाकर देखां एक उंची जगा बना कर स्टेजी की तरह बनाया गया है बल्वाही नाच चोड़कर माई के भागी जा रही है और उसका घरवाला उसको मनाकर राह से लौटाने गया है तो वहाँ पे जब यह लोग सुनाई दे रहा था तो वहाँ पे जब आगे जा रहे तो जहां पे लोग बैठेवे हैं वहाँ पूरा लोग एक खटा होके वही पर पैठेवे लोग fully enjoy कर रहे वहां यह बाड के time पे वियो लग enjoy कर रहे क्या है वहां पे बोले तो एक stage drama play हो रहा वहां पे क्या है drama का उसका story क्या है बोले तो वहां पे एक पती पत्नी है और पत्नी जो है अपने पती से रूट कर अपने माई के चली जा रही है तो उसको मनाने के लिए पती उसको मना रहा वो सीन पे एक गाना चल रहा वहां पे इसलिए धोलक और मंजरी बज रही है वो गाना चल रहा था वहां पे देखो लोग enjoy भी कर रहे है इसे moments पे इस पत के साथ ही धोलक पर दृत ताल बजने लगी धगिड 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 चकदूम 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 म्यूजिक देखो लों का different type of pronunciation है तो चकदूम चकदूम बोलके ऐसा बीच-बीच में वो म्यूजिक भी बज रहा है कीचर पानी में लगपत भूके प्यासे नर नारियों के जुन में मुक्त खिलखिलाहट लहरेल लेने लगती है हम रिलीफ बाण कर भी ऐसी हसी उन्हें दे नहीं सकेंगे क्या शास्त्री जी आप कहा है बलवाही नाच की बाद उठाते ही मुझे अपने परम मित्र भोला शास्त्री की याद हमेशा क्यों आती है यहां यह एक बार हां तो यह अलग इंसिडिंट है तो यहां पर इस लोग गयए फिर वावस लोट रहे थे तो ये लोग सोचने लगे अपन इतनी मदद करके भी इतनी खुशी नहीं है अपने चहरे पर जितना ये लोग इतने बाढ़ शेत्रों में भी इतना खुश हैं एंजोई कर रहें लाइफ को ये लोग बुलकर ये लोग सोचते वे वापस आ रहे थे तो इनको अपने एक दोस्त की याद आती विडिये, ये इंसिडेंट के साथ इनकी एक दोस्त की याद आती, शास्त्री जी है उनका नाम, क्यों याद आता नहीं मालूम, देखिए आगे 1937 में सिमरवनी शंकरपूर में बाड के समय नाव को लेकर लडाई हो गई थी, मैं उस समय बाल्चर याने स्काउट्स में थे, छोटे थे, 1937 की बाद में, थे, तो एक बार 1937 में भी बाड आया था, तो वो समय में भी ये पूरे नाव लेके गए थे, पूरा स्काउट्स का पूरा गया था, गाउं के लोग नाव के अभाव में केले के पौधे का भेला बना कर किसी तरहा काम चला रहे थे, और वहीं जमिदार के लड़के नाव पर हार्मोनियम तबला के साथ जिंजर जल विहार करने निकले थे, गाउं के नवजवानों ने मिलकर उनकी नाव छी ले थी, थोड़ी मार पीड भी हुई थी, तो अभी एक इंसिदेंट बता रहे, 1937 में क्या हुआ था, तो ये लोग जब गए थे, वो बाड़ पीडित क्षेत्र में लोगों को बचाने के लिए, तो वहां पे अल्रड़ी लोग जो है अपना प्रयत्न कर रहे थे, क्योंकि लोगों के पास नाव नहीं था, वो पानी से बाहर आने के लिए, तो वहां पे एक जमेदार के पास था नाव, तो बिचारे जमेदार लोगों की मदद नहीं कर रहे, तो यहां पे जमेदार का लड़का क्या कर रहा है बोले तो वो नाव पर एक ट्रांसिस्टर, एक म्यू करने के लिए निकला था तो वहां नवजवानों ने मिलकर उनकी नाव छीन ली थी घुसे में थे लोग गाउं के यह ताइम पर यह जरूरी नहीं है तो थोड़ा मारंबीटी हुई उसको मारे नाव छीन लिए अब लोग अपना जान बचाने लगे थे तो यह भी याद करने लगे तो बच्वा आज यहीं पर समाप्त करते हैं धन्यवाद्ट